हेलो फ्रेंड्स, आज का यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग मुद्रा के अर्थ, मुद्रा के कार्य और मुद्रा से संबंधित अन्य महत्वपूर्ण बिंदुओं को देखेंगे। अब हम लोग आज के टॉपिक की ओर चलते हैं। मुद्रा को अंग्रेजी में मनी कहते हैं, जो लैटिन भाषा के शब्द मोनिटा से बना है। इसी से इसका नाम धीरे धीरे मनी पड़ गया। अब हम लोग मुद्रा के अर्थ को समझ लेते हैं। मुद्रा एक ऐसी वस्तु है जो दैनिक जीवन में विनिमय के माध्यम के रूप में कार्य करती है और साथ ही साथ मूल्य का मापक और संचय के रूप में कार्य करती है। यहाँ संचय से तात्पर्य है मनुष्य अपनी आय का कुछ भाग फ्यूचर के लिए स्टोर करता है। मुद्रा के कार्य को चार भागों में बांटा गया है, जिसमें से फर्स्ट है प्राथमिक कार्य, जिसे प्रधान कार्य या प्राइमरी फंक्शन भी कहते हैं। मुद्रा के प्रधान कार्य में विनिमय का माध्यम और मूल्य का मापक को शामिल किया गया है। विनिमय का माध्यम मुद्रा का सबसे महत्वपूर्ण कार्य है। मुद्रा विनिमय के माध्यम के रूप में कार्य करती है। मुद्रा ने विनिमय को आसान बना दिया है। वर्तमान में सभी वस्तुएं एवं सेवाओं को मुद्रा के माध्यम से ही क्रय विक्रय किया जाता है। मुद्रा का दूसरा महत्वपूर्ण कार्य वस्तुओं तथा सेवाओं के मूल्यों को मापने का है। वस्तु विनिमय प्रणाली की एक सबसे बड़ी कठिनाई यह थी कि एक वस्तु की दी हुई मात्रा के बदले दूसरी वस्तु की कितनी मात्रा प्राप्त होनी चाहिए। मुद्रा के रूप में किसी वस्तु का कीमत निर्धारित करके इस समस्या से छुटकारा मिल गया। नेक्स्ट है मुद्रा के गौण कार्य, जिसे सहायक कार्य या सेकेंडरी फंक्शन भी कहते हैं। मुद्रा के प्राथमिक कार्यों के अलावा कुछ गौण कार्य भी होते हैं, जिसमें स्थगित भुगतान का आधार, मूल्य का संचय और मूल्य हस्तांतरण को शामिल किया गया है। मुद्रा के गौण कार्य में फर्स्ट है स्थगित भुगतान का आधार। यहाँ मिसिंग हो गया, आप लोग ठीक कर लीजिएगा, स्थापित के जगह पर स्थगित होगा। स्थगित भुगतान वे भुगतान होते हैं जो भविष्य में किसी समय भुगतान किए जाते हैं। वर्तमान युग साख का युग है। आज बहुत से भुगतान तत्काल न करके भविष्य के लिए स्थगित कर दिए जाते हैं। मुद्रा के इस कार्य के कारण आज वर्तमान बाजार काफ़ी बड़ा हो गया है। मुद्रा के गौण कार्य में सेकंड है मूल्य का संचय। मूल्य के संचय से आशय है मनुष्य अपनी आय का कुछ प्रतिशत अपने भावी भविष्य तथा किसी प्रकार के आकस्मिक घटनाओं के घटित होने से बचने के लिए बचा कर रखता है। मुद्रा के गौण कार्य में थर्ड है मूल्य का स्थानांतरण। कोई भी व्यक्ति किसी एक स्थान पर अपनी संपत्ति को बेचकर किसी अन्य स्थान पर संपत्ति खरीद सकता है। मुद्रा के कारण मूल्य का हस्तांतरण आसान हो गया। यदि किसी व्यक्ति को भारत से कनाडा में मूल्य का स्थानांतरण करना है तो मुद्रा के माध्यम से यह बहुत सरल से हो जाता है।
थर्ड है मुद्रा का आकस्मिक कार्य। मुद्रा के प्राथमिक तथा गौण कार्यों के अलावा कुछ आकस्मिक कार्य भी होता है, जिसमें से फर्स्ट है साख का निर्माण। मुद्रा का पहला आकस्मिक कार्य साख का निर्माण करना है। आज के युग में साख मुद्रा का महत्व मुद्रा के महत्व से भी अधिक हो गया है। आजकल समस्त औद्योगिक और व्यापारिक गतिविधियाँ साख मुद्रा पर ही टिकी है। बैंकों के द्वारा उत्पन्न साख मुद्रा से अर्थव्यवस्था की उन्नति संभव हो पाई है। नेक्स्ट है आय के वितरण में सहायक। मुद्रा का दूसरा महत्वपूर्ण आकस्मिक कार्य आय का वितरण है। किसी भी चीज़ का प्रोडक्शन विभिन्न साधनों के सहयोग से होता है। मुद्रा में ही उत्पादन के विभिन्न साधनों को पेमेंट किया जाता है। नेक्स्ट है पूंजी को समान रूप देना। मुद्रा का तीसरा महत्वपूर्ण आकस्मिक कार्य पूंजी को समान रूप देना है। मुद्रा सभी प्रकार की संपत्ति, धन, आय व पूंजी को सामान्य मूल्य प्रदान करती है। आजकल धन या पूंजी को मुद्रा के रूप में रखा जाता है। इससे पूंजी की तरलता और गतिशीलता में वृद्धि होती है। नेक्स्ट है उपभोक्ता को समसीमांत उपयोगिता प्राप्त करने में सहायक। मुद्रा का चौथा महत्वपूर्ण आकस्मिक कार्य है उपभोक्ता को समसीमांत उपयोगिता प्राप्त करने में सहायता करना। मुद्रा के माध्यम से ही उपभोक्ता अपनी आय को इस प्रकार व्यय करता है कि सभी प्रयोग से एक समान उपयोगिता प्राप्त हो। फोर्थ है मुद्रा का अन्य कार्य। मुद्रा के प्रधान गौण आकस्मिक कार्यों के अलावा कुछ अर्थशास्त्रियों ने मुद्रा के कुछ अन्य कार्य भी बताए हैं, जिसमें से फर्स्ट है निर्णय का वाहक। जिनके पास भी मुद्रा के रूप में क्रय शक्ति संचित होता है, वह अपनी इच्छा के अनुसार उपयोग कर सकता है। मुद्रा के अन्य कार्य में सेकंड है पूंजी को तरलता प्रदान करना। प्रोफेसर कीन्स के अनुसार मुद्रा पूंजी को तरलता प्रदान करती है। तरलता किसी वस्तु को सरलतापूर्वक बिना किसी हानि के मुद्रा के रूप में बदलने की क्षमता को कहते हैं। मनुष्य की संपत्ति में मुद्रा सबसे उत्तम संपत्ति है, इसलिए प्रत्येक मनुष्य अपनी संपत्ति को अन्य संपत्ति में संचित रखने के बजाय मुद्रा के रूप में संचित रखते हैं। आकस्मिक संकटों का सामना करने, प्रतिदिन का लेन देन करने, सट्टे या निवेश के उद्देश्य से मुद्रा को तरल संपत्ति के रूप में रखा जाता है। मुद्रा के अन्य कार्य में थर्ड है भुगतान क्षमता का सूचक। मुद्रा मनुष्य को ऋण भुगतान करने की क्षमता प्रदान करती है। प्रत्येक व्यक्ति या फर्म अपने ऋण का भुगतान करने के लिए अपनी आय का कुछ भाग नकद के रूप में संचित रखता है। मुद्रा के इन सभी कार्यों से स्पष्ट है कि मुद्रा समाज के आर्थिक विकास के लिए अत्यंत आवश्यक है। मुद्रा के अभाव में मनुष्य के लिए सब जीवन बिताना कठिन है। मानव सभ्यता के विकास के लिए मुद्रा का उपयोग अत्यंत आवश्यक हो गया है।
यहाँ मुद्रा से संबंधित कुछ अन्य महत्वपूर्ण बिंदु है जिसे हम लोग देख लेते हैं। जहाँ सिक्के बनते हैं उसे टकसाल कहते हैं। भारत में सिक्के ढालने का कार्य भारत सरकार करती है, जबकि नोट छापने का कार्य आरबीआई करता है। भारत में चार जगहों पर सिक्के ढाले जाते हैं, कोलकाता, मुंबई, हैदराबाद और नोएडा। कोलकाता सबसे पुराना टकसाल है। भारत में कागज़ के नोट चार जगहों पर छापी जाती है, जिसमें से फर्स्ट है देवास जो एमपी में है, सेकंड नासिक जो महाराष्ट्र में है, थर्ड मैसूर जो कर्नाटक में है, फोर्थ सालबोनी जो पश्चिम बंगाल में है। बाजार में कितनी करेंसी है, इस बात को जानने के लिए नोटों पर सीरियल नंबर डाला जाता है। भारतीय नोट को बनाने के लिए जिस कागज़ का उपयोग किया जाता है वह कॉटन का बना होता है। कॉटन के बने होने के कारण यह बहुत मजबूत होता है। इसी के साथ मेरा आज का वीडियो समाप्त होता है। यदि मेरा वीडियो आपका अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। हम लोग फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।